नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सभी लोग। सबसे पहले तो अभी तक आपने अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसको सब्सक्राइब करें और उसके नीचे बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हमारे जितने भी वीडियो के नोटिफिकेशन हैं आप सभी तक पहुंच सकें। देखो, अभी तक जो हमारी एमपी की क्लासेस लगी हैं उसमें हमने अध्ययन किया मध्य प्रदेश का गठन, पुनर्गठन, उसके बाद हमने टॉपिक स्टार्ट किए पढ़ना, जैसे आपका राजनीतिक परिदृश्य देखे हैं, मध्य प्रदेश का प्रशासनिक परिदृश्य देखे हैं, उसके बाद पंचायती राज व्यवस्था आपका। तो ये सारे के सारे जो टॉपिक हैं बहुत ही महत्वपूर्ण हैं आपके। हमारा आज का जो टॉपिक है यह है आपका पुलिस प्रशासन। यानी हमारा जो मध्य प्रदेश है यहाँ पुलिस प्रशासन किस प्रकार से है, ये सारी चीज़ें हमको आज के टॉपिक में अध्ययन करना है। सबसे पहले तो भाई आज पूरे मध्य प्रदेश को अगर आप ध्यान से समझोगे, उसकी उसकी जो व्यवस्था है पुलिस व्यवस्था, उसको ध्यान से समझोगे तो ये आपके आती है भाई केंद्र सरकार के अधीन। एक एग्जाम्पल के तौर पे भाई आप पूरे देश को उठाओगे, अभी सिर्फ आप मध्य प्रदेश की बात नहीं करें, पूरे जितने भी आपके राज्य भारत में, वो सभी जो पुलिस प्रशासन के दृष्टिकोण से आप देखोगे तो वो आते हैं आपके गृह मंत्रालय के अधीन। आपका जो केंद्रीय गृह मंत्रालय है, ठीक है, फिर ठीक वैसे आपके राज्यों में गृह मंत्रालय है, ठीक है, तो आप गृह मंत्रालय से समझना बस। तो भाई जो आपका पुलिस प्रशासन है ये आता आपके गृह मंत्रालय के अधीन। गृह मंत्रालय के बाद भाई पूरी पुलिस प्रशासन व्यवस्था कौन संभालेगा? आपका गृह सचिव। ठीक है भाई, सबसे पहले तो आपका गृह मंत्रालय, गृह मंत्रालय के बाद भाई गृह सचिव, गृह सचिव, फिर है आपका पुलिस महानिदेशक। ठीक है, ये आप ध्यान रखोगे भाई, डीजीपी। ठीक है भाई, गृह सचिव यानी आपके राज्य का जो पुलिस महानिदेशक होता है, जो आपका डीजीपी होता है, वो किसके अधीन काम करता है? गृह सचिव के अधीन काम करता है। और गृह सचिव किसके अधीन काम करता है? गृह मंत्रालय के अधीन काम करता है। ठीक वैसे ही फिर आता आपका पुलिस महानिरीक्षक, इसको आप बोलोगे आईजी।
फिर आपका पुलिस उप महानिरीक्षक, क्या बोलोगे भाई इसको आप? डीआईजी। फिर आते हैं भाई आपके जिला, यानी आपके जो जिले होते हैं वहां का जो पुलिस अधिकारी होता है भाई वो कौन होता है आपका? एसपी होता है। उसको आप क्या बोलोगे? पुलिस अधीक्षक, ठीक है, एसपी। ये आपका पुलिस अधीक्षक हो गया, एसपी। इसके बाद आपका उप पुलिस अधीक्षक, डीएसपी। फिर आपका अति पुलिस अधीक्षक, इसको क्या बोलोगे आप भाई? एडीएसपी, ठीक है। ये भाई आपका पूरा क्रम चल रहा है आपके पुलिस प्रशासन का, ये पूरी आपकी पुलिस प्रशासनिक व्यवस्था है कि भाई सबसे पहले तो आपका गृह मंत्रालय, इसके अधीन कौन काम करता है? गृह सचिव। गृह सचिव किसके अंतर्गत कौन काम करेगा आपका? डीजीपी, पुलिस महानिदेशक। इसके अंतर्गत पुलिस महानिरीक्षक आईजी, आईजी के अंतर्गत डीआईजी मतलब पुलिस उप महानिरीक्षक। फिर आपका पुलिस अधीक्षक मतलब एसपी, उप पुलिस अधीक्षक डीएसपी, अति पुलिस अधीक्षक एडीएसपी। और इसके नीचे जो काम करता है भाई, इसके नीचे मैं इधर लिख देता हूं, आप लोग इसके नीचे लिखोगे, ठीक है भाई। इसके बाद आता है आपका साइन इंस्पेक्टर, इसको आप क्या बोलते हो? टीआई, ठीक है भाई, ये आपका साइन इंस्पेक्टर हो गया। इसके बाद आपका सब इंस्पेक्टर, ठीक है, इसको क्या बोलोगे आप? एसआई। फिर आपका सहायक सब इंस्पेक्टर मतलब एएसआई। इसके नीचे आपका हवलदार, और हवलदार के नीचे भाई आपका सिपाही, जिसको आप क्या बोलते हो? कांस्टेबल, ठीक है भाई। जो आपकी एमपी पुलिस होती है मध्य प्रदेश कांस्टेबल, उसकी बात कर रहा हूं मैं, आपके सिपाही की, ठीक है। तो ये आपका पूरा पुलिस प्रशासन है। ये सबसे अगर छोटी इकाई आप बोलोगे पुलिस प्रशासन की तो वो कौन है आपका? सिपाही। सिपाही किसके अंतर्गत काम करेगा? हवलदार। हवलदार सहायक सब इंस्पेक्टर मतलब एएसआई, और एएसआई एसआई, और एसआई किसके अंतर्गत आता है? टीआई के। टीआई किसके अंतर्गत आते हैं भाई? अति पुलिस अधीक्षक मतलब एडीएसपी। एडीएसपी किसके अंतर्गत आते हैं? डीएसपी, और डीएसपी एसपी।
एसपी किसके अंतर्गत आते हैं? डीआईजी, और डीआईजी आईजी के अंतर्गत, और आईजी आपके डीजीपी। और ये पूरे लोग गृह सचिव के अंतर्गत काम करते हैं। और गृह सचिव किसमें आता है? आपके गृह मंत्रालय में आता है, ठीक है। तो ये पूरी भाई आपका सबसे पहले तो क्रम आपको ध्यान रखना है भाई, कौन किसके अंतर्गत काम करता है, ठीक है, ये आपका राज्य में आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो भाई अगर आपसे पूछा जाए भी गृह मंत्रालय और गृह सचिव को छोड़ दें, इन दो को अभी हटा दें, और आपसे पूछा जाए कि राज्य में सबसे वरिष्ठ पुलिस अधिकारी कौन होता है, राज्य में सबसे वरिष्ठ पुलिस अधिकारी कौन होता है भाई आपका? पुलिस महानिदेशक, मतलब कौन होता है? डीजीपी। लेकिन आपका डीजीपी जो है ये पद बना है 1982 में। आपके डीजीपी का जो पद है ये कब बना है? 1982 में। और आपका मध्य प्रदेश का पुनर्गठन कब हुआ है? 1956 में। भाई हमारा जो मध्य प्रदेश है इसका पुनर्गठन कब हुआ? 1956। और डीजीपी कब बने? 1982। तो भाई 56 से 82 फिर कौन सा पद होता था? तो 56 से 82 तक जो राज्य का वरिष्ठ अधिकारी होता था पुलिस, वो होते थे आपके पुलिस महानिरीक्षक, मतलब कौन होते थे भाई आपके? आईजी। ये आपके भाई पूरे के पूरे राज्य के सबसे वरिष्ठ पुलिस अधिकारी होते थे आपके आईजी 1956 में, ठीक है। अगर आपसे पूछा जाए कि 1956 में सबसे वरिष्ठ अधिकारी पुलिस में कौन होता था, तो पुलिस महानिरीक्षक आईजी बोलोगे। ये आपको ध्यान रखना है भाई, ठीक है। तो ये आपके पुलिस महानिरीक्षक। अब ये जो पद धारण करने वाले पहले व्यक्ति थे, आप उनका नाम भी याद रखोगे, वीजी घाटे, ठीक है। आपको ये नाम याद रखना है, वीजी घाटे, ये नाम है भाई आपके मध्य प्रदेश के पहले आईजी का नाम है 1956, वीजी घाटे, ठीक है। और पहले पुलिस महानिदेशक जो बने 1982 में, ठीक है। तो ये नाम बहुत इंपॉर्टेंट है भाई आपके। ये आपके वीपी दुबे, ठीक है, ये आपके वीजी घाटे हो गए हैं पुलिस महानिरीक्षक। और पहले पुलिस महानिदेशक यानी डीजीपी कौन है मध्य प्रदेश के? वीपी दुबे। कब बने आपके? 1982 में। तो ये पूरा की पूरा भाई आपका पुलिस प्रशासन, जिसमें सबसे वरिष्ठ अधिकारी वर्तमान में किसको बोलना है आपको? डीजीपी को वर्तमान में। लेकिन 56 में कौन होते थे भाई आपके सबसे वरिष्ठ अधिकारी? आईजी होते थे, ठीक है। अब भाई पुलिस प्रशासन की बात हुई है यहां पे, तो पुलिस प्रशासन की दृष्टि से हमारा जो राज्य है इसमें 10 जोन है।
या इसको अपन भाई आईजी रेंज भी बोल सकते हैं, ठीक है। यानी आपका जो मध्य प्रदेश है इसको पुलिस प्रशासन की दृष्टि से कितने भागों में बांटा गया है भाई? दस भाग में, दस जोन में, दस आईजी रेंज में बांटा गया है पुलिस प्रशासन की दृष्टिकोण से, ठीक है भाई। जिसमें आपका सबसे पहले तो भोपाल, फिर आपका इंदौर है, फिर आपका जबलपुर, फिर आपका ग्वालियर, रीवा, सागर, उज्जैन, चंबल, बिलासपुर और आपका होशंगाबाद, ठीक है भाई। ये दस जोन हैं आपके। तो ये आपको ध्यान में रखना है भाई। हमारा जो मध्य प्रदेश है इसको पुलिस प्रशासन की दृष्टि से कितने भागों में बांटते हैं हम? दस भाग में। इसको अपन पुलिस रेंज भी, वो आईजी रेंज भी बोलते हैं। मतलब इन जोन का प्रमुख कौन होता है आपका? आईजी होता है भाई। मतलब ये पूरे के पूरे जो दस जोन है इनका प्रमुख कौन होता है भाई? आपका आईजी होता है, ठीक है। पुलिस महानिरीक्षक होता है इनका प्रमुख। दस जोन आपके भोपाल, इंदौर, जबलपुर, ग्वालियर, रीवा, सागर, उज्जैन, चंबल, बिलासपुर और होशंगाबाद। लेकिन आप ध्यान दो, बिलासपुर वर्तमान में मध्य प्रदेश में है क्या भाई? नहीं है, ये छत्तीसगढ़ में जा चुका है, ठीक है। लेकिन जैसे ही छत्तीसगढ़ अलग, बिलासपुर भाई आपका जोन हटा यहां से, तो एक नया जोन बना था आपका बालाघाट, ठीक है। तो ये याद रखोगे आप, बालाघाट नया जोन बना था आपका। तो ये हो गए दस। और 2004 में एक और नया जोन बना भाई आपका शहडोल, ठीक है। ये कब बना है? 2004 में। तो वर्तमान में आपसे पूछा जाए कि आईजी रेंज कितनी है, तो कितनी कहोगे भाई आप? 11 हैं। यानी पुलिस प्रशासन के दृष्टिकोण से मध्य प्रदेश में कितनी रेंज है, कितने भाग हैं, कितने जोन हैं, तो कितने बोलोगे? 11 जोन। कौन कौन? भोपाल, इंदौर, जबलपुर, ग्वालियर, रीवा, सागर, उज्जैन, चंबल, बिलासपुर हट चुका है, होशंगाबाद, बालाघाट और शहडोल। अभी बना है नया भाई आपका शहडोल का 2004 में। तो आईजी रेंज आपसे पूछी जाए तो कितनी बोलोगे भाई? 11। इसके नीचे भाई आईजी के नीचे कौन काम करता है? डीआईजी। तो डीआईजी रेंज पूछी जाए आपसे तो ये याद रखोगे आप 15, ठीक है भाई। जीआई डीआईजी रेंज कितनी है? 15। मतलब उप महानिरीक्षक जो है भाई उसके हिसाब से कितने जोन है आपके पास? 15 हैं। इसके बाद भाई आपसे पूछा जाए यहाँ पे मध्य प्रदेश में पुलिस थाने, ठीक है, तो ये आप याद रखोगे कितने आपके? 1101, ये आपके पुलिस थाने हैं भाई, ठीक है। इसके बाद आपसे पूछा जाए पुलिस जिले, तो कितने भाई? बावन। पुलिस जिले कितने? बावन। इसके बाद पूछा जाए भाई आपसे पुलिस चौकियां, ठीक है, तो ये आपका है पाँच सौ उन्यासी, फाइव सेवन नाइन, पाँच सौ उन्यासी पुलिस चौकियाँ हैं। ठीक है, इसके बाद आपसे पूछा जाए मध्य प्रदेश में पुलिस बटालियन कितनी है, तो ये आप बोलोगे छब्बीस, ट्वेंटी सिक्स। यानी हमारा जो मध्य प्रदेश है यहाँ पे पुलिस बटालियन कितनी है भाई, ट्वेंटी सिक्स है। इसके बाद आपका पूछा जाए मध्य प्रदेश में पुलिस कंट्रोल रूम कितने हैं, तो ये आप बोलो कितने हैं भाई, फिफ्टी थ्री, तिरपन। यानी मध्य प्रदेश में पुलिस कंट्रोल रूम कितने हैं भाई आपके, तिरपन हैं। उसके बाद पुलिस बटालियन कितनी है, छब्बीस। इसके बाद पुलिस चौकियां कितनी, पाँच सौ उन्यासी। पुलिस जिले कितने, बावन। पुलिस थाने कितने, ग्यारह सौ एक। उसके बाद आईजी रेंज कितनी है, ग्यारह, और डीआईजी रेंज कितनी है आपकी, पंद्रह। तो भाई पुलिस प्रशासन में आपको ये आंकड़े याद रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट आंकड़े हैं भाई ये आपके। ठीक है, इसके अलावा कुछ महत्वपूर्ण टॉपिक आपके, जैसे सबसे पहले तो आपके पुलिस संस्थान आपको याद रखना है। मध्य प्रदेश में पुलिस संस्थान आपको याद रखना है भाई, जैसे मध्य प्रदेश पुलिस हेडक्वार्टर, ठीक है भाई, तो ये लगता है आपका भोपाल। ठीक है भाई, मध्य प्रदेश पुलिस हेडक्वार्टर कहाँ लगता है आपका, भोपाल। फिर आपका मध्य प्रदेश पुलिस कॉलेज, ठीक है भाई, मध्य प्रदेश का पुलिस कॉलेज कहाँ लगता है आपका, सागर। कहाँ लगता है, सागर। मध्य प्रदेश पुलिस कॉलेज सागर। फिर आपका पंडित जवाहरलाल नेहरू अकादमी, ठीक है, तो भाई ये भी लगती है आपकी कहाँ पे, सागर में। इसके बाद आप याद रखोगे स्वान प्रशिक्षण केंद्र, और ये है भाई आपका भोपाल। ठीक है भाई, स्वान मतलब कुत्ता, डॉग की बात हो रही है भाई। ठीक है भाई, जो पुलिस के पास जो डॉग होते हैं, ठीक है, उनका जो प्रशिक्षण केंद्र है हमारे यहाँ पे, कहाँ पे, वो आपका भोपाल में है। इसके बाद आप याद रखोगे पुलिस यातायात, पुलिस यातायात प्रशिक्षण केंद्र, ये भी है भाई आपका भोपाल, पुलिस यातायात प्रशिक्षण केंद्र भोपाल। इसके बाद पुलिस रेडियो एवं वायरलेस प्रशिक्षण केंद्र, ये आपका इंदौर, ठीक है भाई। आपका पुलिस रेडियो और वायरलेस, भाई आपने देखा होगा पुलिस के पास वो यहाँ पे रहता है इस प्रकार से, वो रेडियो टाइप, ठीक है, इस प्रकार से रहता है। तो वो जो रहता है भाई उनके यहाँ पे कमर में यहाँ घुसा मिलेगा आपको, तो वो आपका वायरलेस प्रशिक्षण केंद्र वो कहाँ है आपका? इंदौर में, ठीक है। फिर मध्य प्रदेश पुलिस सशस्त्र प्रशिक्षण केंद्र, ये भी आपका इंदौर में, ठीक है। इसके अलावा मध्य प्रदेश पुलिस मोटर वर्कशॉप केंद्र, और ये है आपका भाई रीवा। तो इतने भाई आपको केंद्र संस्थान याद रखना है, पुलिस संस्थान मध्य प्रदेश के पुलिस संस्थान भाई इतने हैं, इतने आपको याद रखना है, ठीक है भाई। जिसमें हेडक्वार्टर यानी मध्य प्रदेश पुलिस का मुख्यालय कहां लगता है? भोपाल। मध्य प्रदेश पुलिस कॉलेज कहां है? सागर। जवाहरलाल नेहरू पुलिस अकादमी कहां है आपका? सागर। श्वान प्रशिक्षण मतलब कुत्तों को जो प्रशिक्षण दिया जाता है कहां आपके? भोपाल में। फिर यातायात प्रशिक्षण केंद्र आपका भोपाल में। रेडियो और वायरलेस प्रशिक्षण केंद्र इंदौर में। सशस्त्र प्रशिक्षण केंद्र आपका इंदौर में। मोटर वर्कशॉप केंद्र आपका रीवा में। तो इतने भाई आपके पुलिस संस्थान हैं, तो इतने भाई आपको पुलिस संस्थान याद रखना है, ठीक है। इसके बाद मध्य प्रदेश की जो जनसंख्या है भाई, अगर हम मध्य प्रदेश की जनसंख्या की बात करें भाई, सात करोड़ आपका छब्बीस लाख छब्बीस हजार है, ठीक है। तो मध्य प्रदेश की जनसंख्या में प्रत्येक एक लाख पर, यह ध्यान से भाई आप समझना, कुल जनसंख्या कहां की बात कर रहे हैं भाई अपन? एमपी की। मध्य प्रदेश की कुल जनसंख्या में प्रत्येक एक लाख पर पुलिस का अनुपात कितना है? भाई ये क्वेश्चन आता है कि मध्य प्रदेश की कुल जनसंख्या में एक लाख जनसंख्या पर कितनी जनसंख्या बोल रहा हूं मैं, एक लाख जनसंख्या पर पुलिस का अनुपात कितना है? तो ये भाई मात्र एक है, मात्र एक, ये कंडीशन है भाई मध्य प्रदेश की। भाई एक लाख जनसंख्या पर पुलिस का अनुपात कितना है एमपी का भाई? मात्र एक है। और वहीं भारत की बात करें भाई तो भारत में 176, 176 है भारत में, ठीक है भाई। भारत में कितना है आपका? 176। लेकिन मध्य प्रदेश में प्रत्येक एक लाख जनसंख्या पर पुलिस का अगर अनुपात पूछा जाए तो कितना बोलोगे? एक।
अगर क्षेत्रफल में भी पूछा जाए कि मध्य प्रदेश के क्षेत्रफल, आपका जो मध्य प्रदेश का क्षेत्रफल है, उस क्षेत्रफल में प्रत्येक एक लाख जनसंख्या पर पुलिस का अनुपात कितना है, तो वो भी आपका एक ही है। भाई ये तो मैंने जनसंख्या में बोल दिया। अगर मध्य प्रदेश के क्षेत्रफल में पूछे कि मध्य प्रदेश के क्षेत्रफल में प्रत्येक एक लाख की जनसंख्या पर पुलिस का अनुपात कितना है, तो वहां भी कितना बोलोगे, एक। और भारत में भी भाई आपका कितना बोलना है, एक सौ छिहत्तर। दोनों सेम है भाई, दोनों जगह आपके वन और वन है, और वो दोनों जगह भाई भारत में भी एक सौ छिहत्तर है आपका। तो दोनों चीजें आप याद रखना है। प्रत्येक एक लाख की जनसंख्या पे अनुपात निकलता है भाई, कितनी जनसंख्या पे, एक लाख, तो कितना है मध्य प्रदेश में, एक, भारत में कितना है, एक सौ छिहत्तर। तो ये आपको आंकड़े ध्यान में रखना है। इसके अलावा भाई आपसे पूछा जाए कि हमारा जो क्षेत्रफल है मध्य प्रदेश का, वहां प्रत्येक 100 वर्ग किलोमीटर, 100 वर्ग किलोमीटर मतलब देखो इस प्रकार से भाई, ये 100 किलोमीटर इधर का एरिया और 100 किलोमीटर इधर का एरिया, आया ना समझ में भाई। ये 100 किलोमीटर तो ये भी 100 किलोमीटर, ये 100 किलोमीटर तो ये भी 100 किलोमीटर। तो ये जो एरिया भाई आपका 100 किलोमीटर और ये 100 किलोमीटर, भाई ये क्या हो जाएगा आपका 100 वर्ग किलोमीटर, ठीक है। तो भाई मध्य प्रदेश के कुल क्षेत्रफल में 100 वर्ग किलोमीटर में पुलिस की उपस्थिति कितनी है, तो यह है आपका 27, मात्र 27 पुलिस। यानी 100 वर्ग किलोमीटर के दायरे में आप जाओगे कि भाई इतना 100 किलोमीटर का एरिया है आपका, 100 वर्ग किलोमीटर का, तो 100 वर्ग किलोमीटर में पुलिस है कितनी है हमारे एमपी में, तो ये मात्र 27 पुलिस हैं भाई हमारे यहां। 100 वर्ग किलोमीटर के एरिया में मात्र इतनी उपस्थिति है पुलिस की। उसके बाद भी देखो वैकेंसी नहीं आ रही है कांस्टेबल, उसके बाद भी देखो ऐसे हालत होने के बाद भी भाई भाई जनसंख्या में 1 लाख की आबादी में मात्र पुलिस का अनुपात 1 है। अगर 100 वर्ग किलोमीटर का एरिया पूछा जाए आपसे तो वहां पुलिस की उपस्थिति देख लो भाई आपका 27 है, 27 है, ये कंडीशन है भाई। हमारे मध्य प्रदेश का जो पुलिस हेडक्वार्टर है कहां लगता है भाई, भोपाल। अच्छा, मध्य प्रदेश में पहला महिला थाना, ये भी आप ध्यान रखोगे भाई, पहला महिला पुलिस थाना कहां बना आपका, भोपाल में, ठीक है। मध्य प्रदेश में पहला महिला पुलिस थाना, लेडीज ही लेडीज, ठीक है, वो कहां है आपका, भोपाल में। और वर्तमान में अगर महिला पुलिस थानों की बात करें भाई आपकी, तो आप याद रखोगे कितनी है, 10। हमारे मध्य प्रदेश में वर्तमान में कितने महिला पुलिस थाने हैं, तो 10 हैं। इतनी चीजें याद रखना है भाई। यह आपका पूरा पुलिस प्रशासन कंप्लीट।
ठीक है, इसके अलावा एक टॉपिक है आपका खुली जेल, उसको आगे हम डिस्कस करेंगे हमारी नेक्स्ट क्लास में। तो भाई ये पूरा पुलिस प्रशासन में आपको इतना याद रखना है। अगला जो टॉपिक है वो आपका अगली क्लास में।